दोस्तों, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल noteboard में स्वागत है आज की इस स्पेशल वीडियो में। तो इस वीडियो में मैं आपके लिए Physical Education class 12 का जो अभी अभी samplepaper आया है, जिसकी मैंने आपको वीडियो बना के बता दिया था, ठीक है, और आपको samplepaper दिखा दिया था और उसकी मार्किंग स्कीम। तो इस वीडियो में आपके लिए उसका Blueprint लेकर आया हूँ उस samplepaper के हिसाब से कि कौन सा चैप्टर कितने नंबर का आएगा, ठीक है, और किस किस चैप्टर से कितने क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो ये आपको इसकी वीडियो, इस वीडियो को देख के पूरी अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। तो ज़रूर तो अपने दोस्तों को ये वीडियो शेयर कीजिए, क्योंकि Physical Education का जो सिलेबस आया था उसमें ये क्लियर नहीं किया गया था कि कौन से चैप्टर से कितने नंबर का आ रहे हैं। तो उसी, इसीलिए जो है मैंने ये samplepaper में से ये weightage बनाई है हर चैप्टर की, ठीक है। बहुत इसमें मेहनत लगी है, तो प्लीज़ वीडियो ज़रूर से ज़रूर शेयर कीजिएगा और पूरी वीडियो ज़रूर एंड तक देखिएगा, ठीक है। सबसे पहले बता दूं, आपका जो Physical Education है class 12 का cbse का, उसमें टोटल 10 चैप्टर्स हैं, ठीक है। उन्हीं के नाम मैंने यहाँ पे लिख दिए हैं, अभी आपको दिखाऊंगा। तो हिंदी मीडियम में मैंने लिखा है क्योंकि मेरे पे जो बुक अवेलेबल थी उसी से जो है मैंने ये Blueprint तैयार किया है। तो हिंदी मीडियम की बुक थी, उसी से मैंने ये सब तैयार किया है। सबसे पहला चैप्टर है खेल आयोजनों का प्रबंधन, ठीक है। ये आपका है 9 मार्क्स का। किस तरीके से, इसमें एक एक नंबर के 2 क्वेश्चन होंगे, 3 नंबर का एक क्वेश्चन होगा और 4 नंबर का एक क्वेश्चन होगा, जो आपको यहाँ नीचे राइट हैंड साइड में दिख रहा होगा, ठीक है। 9 मार्क्स जहाँ लिखा है मैंने उसके नीचे, तो उसके नीचे जो लिखा है वो क्वेश्चन पूछे गए हैं, यानी इस चैप्टर से कितने क्वेश्चन पूछे गए हैं, 4, ठीक है। 2 एक एक नंबर के, एक क्वेश्चन 3 नंबर का और एक क्वेश्चन 4 नंबर का, ठीक है। अगला हमारी यूनिट है खेलकूद में बच्चे एवं महिलाएं, ठीक है। इसमें से 5 ही नंबर के जो क्वेश्चन है पूछे गए हैं samplepaper में, जिसमें से एक एक नंबर के 2 क्वेश्चन हैं और 3 नंबर का एक क्वेश्चन है, ठीक है। फिर है यूनिट 3, योग जीवन शैली रोग के लिए निवारक उपाय। इसमें से 7 नंबर के क्वेश्चन पूछे गए हैं, एक एक नंबर के 2 क्वेश्चन पूछे गए हैं इसमें, और 5 नंबर का एक क्वेश्चन इसमें पूछा गया है। अगली यूनिट है यूनिट 4, शारीरिक रूप से अक्षम के लिए शारीरिक शिक्षा एवं खेल, यानी सी डब्ल्यू एस एन के लिए जो है शारीरिक शिक्षा एवं खेल। तो इसमें से 8 नंबर के क्वेश्चन पूछे गए हैं, 1 नंबर का एक क्वेश्चन आया था, 3 नंबर का एक क्वेश्चन और 4 नंबर का एक क्वेश्चन, ठीक है। फिर आप देख लीजिए यूनिट 5। यूनिट 5 जो है आपका 7 नंबर का इसमें से क्वेश्चन पूछा गया था। इसका नाम क्या है, खेल तथा पोषण, ठीक है। 7 नंबर किस तरीके से, एक एक नंबर के 2 क्वेश्चन थे, 2 नंबर का एक क्वेश्चन था और 3 नंबर का एक क्वेश्चन था, यानी टोटल 7 नंबर इस चैप्टर से पूछे गए थे। फिर यूनिट 6, खेलों में परीक्षण तथा मापन।
इसमें से आठ नंबर का क्वेश्चन पूछा गया था, एक नंबर का एक क्वेश्चन, दो नंबर का एक क्वेश्चन और पाँच नंबर का एक क्वेश्चन, ठीक है, टोटल आठ नंबर। फिर है यूनिट सेवन, शरीर क्रिया विज्ञान एवं खेल में चोटें, इसमें से नौ नंबर का आपको क्वेश्चन पूछा गया था, जिसमें एक एक नंबर के दो क्वेश्चन थे, दो नंबर के दो क्वेश्चन थे और तीन नंबर का एक क्वेश्चन, ठीक है, टोटल नौ नंबर। फिर आपका जो most important chapter sample paper के हिसाब से यूनिट एट, जैव यांत्रिकी एवं खेलकूद, इसमें से ग्यारह नंबर का टोटल क्वेश्चन पूछा गया था, जिसमें एक एक नंबर के दो क्वेश्चन थे, चार नंबर का एक क्वेश्चन था और पाँच नंबर का एक क्वेश्चन था। यानी बड़े वाले जो क्वेश्चन है लॉन्ग आंसर वाले, वो इसमें से पूछे गए थे, ठीक है। फिर है यूनिट नाइन, मनोविज्ञान तथा खेल, इसमें से सात नंबर का क्वेश्चन पूछा गया था, एक एक नंबर के दो क्वेश्चन, दो नंबर का एक क्वेश्चन और तीन नंबर का एक क्वेश्चन, ठीक है। फिर है लास्ट यूनिट, खेलों में प्रशिक्षण, इसमें से भी नौ नंबर का पूछा गया था, एक एक नंबर के दो क्वेश्चन, दो नंबर का एक क्वेश्चन और पाँच नंबर का एक क्वेश्चन। तो दोस्तों आप सबने देख लिया होगा कि किस चैप्टर से कितने नंबर का पेपर आया है, कितने नंबर के कितने क्वेश्चंस आए हैं, ठीक है। अब सबसे इम्पोर्टेंट बात, अब जब आप इन सभी मार्क्स का टोटल करते हो तो बनता है अस्सी मार्क्स और टोटल कितने क्वेश्चन बनते हैं थर्टी सेवन। तो आप कहेंगे कि Physical Education का जो पेपर है वो तो सत्तर नंबर का है, तो samplepaper में अस्सी नंबर कैसे बन रहे हैं? तो मैं आपको एक बार बता दूँ कि जो इंस्ट्रक्शन आया था samplepaper में, वो मैंने जब आपको पढ़ के सुनाया था तो उसमें मैंने आपको बताया था कि सेक्शन बी से एक क्वेश्चन छोड़ना है, सेक्शन सी से एक क्वेश्चन छोड़ना है और सेक्शन ई जो पाँच नंबर का है उसमें से एक क्वेश्चन छोड़ना है। तो सेक्शन बी यानी कि दो नंबर का एक क्वेश्चन छोड़ना है, सेक्शन सी यानी तीन नंबर का एक क्वेश्चन छोड़ना है और सेक्शन ई यानी पाँच नंबर का एक क्वेश्चन आपको स्किप करना है। यानी कि टोटल दस नंबर के जो क्वेश्चन है वो आपको स्किप करने हैं। तो आप ये बात समझिए कि क्वेश्चन है टोटल थर्टी सेवन, आपको करने हैं थर्टी फोर, टोटल मार्क्स है एट्टी, आपको कितना करना है सत्तर नंबर का अटैम्प्ट करना है, ठीक है, और सत्तर में से ही आपकी मार्किंग होगी। तो ये जो था हमारा Physical Education के पेपर का Blueprint था। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ आ गया कि किस चैप्टर से कितने कितने क्वेश्चन आए हैं, कितने मार्क्स का कौन सा चैप्टर है, किस चैप्टर की weightage ज़्यादा है, किस चैप्टर की weightage कम है, और आपको जो क्वेश्चन स्किप करने थे, ठीक है, उससे जो है आपका मार्क्स सत्तर नंबर का आपका टोटल पेपर हो गया। तो आप इसको सम करके देख सकते हैं। तो आपसे फिर मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye, see you again and thanks for watching और जय हिंद।